इस वीडियो में बात करेंगे HSSC द्वारा जारी की गई CET के लिए एक और नई अपडेट ये देखे क्या लिखा है हरियाना CET आगामी अगस्त में होने पर संशा एंटिया ने NCR के 2400 केंडरो पर CET कराने के लिए मंजूरी मांगी NCR NCR मतलब जो हरियाना का जो छेतर जो दिल्ली में आता है अब पूरा क्या न्यूज है पूरी ये देखिए ग्रूप C और डीपदों के लिए होने जा रहा जो टेस्ट है CET Common Elisibility Test आगामी अगस्त में करवाने पर संशा पैदा हो गया है NTA ने ये टेस्ट आउजित कराना है और इसके लिए NTA और HSSC के साथ एग्रिमेंट हो चुका है NTA ने HSSC को पत्र भेज कर ये कहा है NCR एरिया में पढ़ने वाले 24 परिक्षा केंद्रों पर आयोजित करना चाहता है NCR में नोईडा और दिल्ली के परिक्षा केंद्र भी आते है ठीक है इस पत्र को HSSC ने मुखे सचीव के पास भेज दिया है साथ में HSSC ने हाथ खड़े कर दिये है आयोग का सुझाव है कि NTA के साथ प्रदेश सरकार सीधे बात करें और CET आयोजित कराए अब HSSC केवल NTA को टेस्ट आयोजित करने के बदले अदायगी कर देगा इस पत्र के बाद मुखे सचीव जो संजीव कोशल है उन्होंने गत चार जुलाई को सभी जिला उपायुक्तों से वीडियो कॉनफरेंसिंग की थी और CET आयोजित कराने के लिए हर्याना जिलो के सभी केंदर तलाशने के लिए कहा था वीडियो कॉनफरेंसिंग के बाद अंबाला के सुचाना जन संप्रक अधिकारी कारेले की तरफ से प्रेस रिलीज में ये कहा गया कि हर्याना के मुखे सचीव संजीव कोशल ने सोमवार को चंडिगड से आयोजित कॉमन लेजिबिलिटी टेस्ट के दरिस्टी गत प्रिक् अनी तरफ से NCR के भी छेतर दे रही है ये इस बात के लिए राजी नहीं है एलम का रिवाइज रिजल्ट आज संभव हो सकता है आज एलम का रिजल्ट आ जाई ठीक है छे जुलाई की राद तक परिणाम घुशित हो जाएगा ये बोला गया है HSSC 17 जिलों में CET करवाना चाता है मगर मुख्य सचीव ने सभी जिलों में करवाने के लिए कहा है देखो HSSC तो चाता है कि 17 जिलों के 1058 परिक्षा केंदरों की सूची बेजकर का कि इन पर लगबग 3 लाग परिक्षारतियों के बैठने की सेटिंग है एक दिन में इसके बदले NTA ने NCR के 24 केंदरों पर CET आउजित कराने के नुमतिले लिम्युक्य सचीव संजीव कोशल ने प्रदेश के सभी जिलों में परिक्षा केंदर त्यार करने के लिए जिला उपायुक्तों को निर्देश भी दे दिये है हमने तो अगस्त में CET करवाने का लक् 22 में CET आउजित कराने का लक्ष किया है और मुक्य सचीव ने वीडियो कॉन्फरेंसिंग में कहा कि उसकी जानकारी नहीं है खदरी ने कहा कि NTA ने आयोग से NCR चेतर के 24 केंदरों की परिक्षा आयोजिन करने की मंजूरी मांगी थी और आयोग ने यह पत्र प्रदेश सरक इसका बेड़ा उठाएं वही NTA से सीधा बात करें वही परिक्षा केंदर सेलक्ट करें और वही आयोजित कराएं अब HSC से भी कुछ चीजे पूछी जा रहे हैं NTA के दौरा और यह यहां से बच निकलना चाहते हैं तो वही देखो अगस्त में होगा तो बिलकुल लास्ट में होगा नहीं तो सेप्टमबर के फर्स्ट में होगा इससे पहले सीधी नहीं होगा अपनी त्यारी करते रहे हैं आपको अपडेट कैसे लगी है बताएगा और प्लीज वीडियो देखने के लिए थैंक्यू सो मच पसंद आये तो प्लीज लाइक एंड शेयर और प्लीज सब्सक्राइब थैंन